फ्रेंड, CS CENTRE में मैं आपका स्वागत करता हूं। करंट अफेयर्स का जो ये टॉपिक लेकर के, सॉरी, मैं एक स्टैटिक्स पार्ट का लेके टॉपिक आया हूं। इसमें जो ज्योग्राफी के पूरा सिलेबस हम कवर करेंगे। इसमें हम ये देखेंगे कि कौन से टॉपिक हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, और पहले टॉपिक पढ़ने से पहले हम उसका जो कि लिस्ट देख लेते हैं कि कौन-कौन सा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए, ज्योग्राफी के लिए हम पहले ही सबसे पहले जो है कि हम CLIMATOLOGY के यहाँ पे लेके चल रहे हैं। CLIMATOLOGY में जो कि हम डिस्कस क्या-क्या करेंगे उस चीज़ को देख लेते हैं। देखिए, पहले बात क्या होता है, ज्योग्राफी को हम मोस्टली क्या करते हैं कि तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। जो फिजिकल ज्योग्राफी होती है हमारी, उसकी फिजिकल ज्योग्राफी को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। जैसे सबसे पहले आप यहाँ पे देखते हैं फिजिकल फिजी, फिजिकल ज्योग्राफी, ज्योग्राफी तो ऐसे होता है कि फिर एक ह्यूमन ज्योग्राफी होती है, ठीक है, स्पेस ज्योग्राफी होती है। तो इसमें फिजिकल ज्योग्राफी में देखिए तीन पार्ट होते हैं। तीन पार्ट में पहला होता है जियोमॉर्फोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी होती है। सेकेंड होता है आप कह सकते हो क्लाइमेट, CLIMATOLOGY होती है, और तीसरा होता है ओशियानोग्राफी होती है। ये तीन टॉपिक होते हैं, और इसमें से आप कोई भी मतलब ओशनोग्राफी को छोड़ करके चाहे जियोमॉर्फोलॉजी और CLIMATOLOGY में कोई भी जो कि आप स्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे CLIMATOLOGY को। यहाँ पे देखिए CLIMATOLOGY का है चैप्टर हमारे पास। तो हम CLIMATOLOGY में जो भी डिस्कस करेंगे उसके बारे में पहले देख लेते हैं। क्या पहला जो हमारा चैप्टर होगा यहाँ पे देख सकते हैं लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड। लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के बारे में हम डिस्कस करेंगे। जैसे कि लैटिट्यूड पैरेलल, पैरेलल लाइन होती है, फिर उसके बाद और इसके क्या बेनिफिट्स वगैरह चीज़ें होती हैं उस चीज़ को हम डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद हम आगे लॉन्जिट्यूड के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके नीचे हम आएंगे तो मोशन ऑफ the earth की बात करेंगे। जैसे मान लीजिए कि ये सन हो जाता है और इसके अराउंड एक जो कि रोटेशन होता है अर्थ का, और एक अपने एक्सिस पे जो कि रोटेट करती है, तो उस चीज़ को हम देखेंगे यहाँ पे। और ये भी डिस्कस करेंगे कि जब दिन रात कैसे होता है, सीजन कैसे जो है कि चेंजेस होते हैं। सीजन इन द सेंस कि जैसे मान लीजिए कि अभी विंटर है, फिर उसके बाद समर आ जाए, फिर उसके बाद जो है कि मानसून सेशन जैसी चीज़ें, और मानसून कब कैसे आते हैं उसको हम डिस्कस करें। तीसरा हमारा जो टॉपिक होगा वो एटमॉस्फेयर होगा। जैसे हम ये अर्थ है, मान लीजिए हमारी ये अर्थ है, तो जब हम वर्टिकल जाते हैं तो हम इस लेयर को इस, जो कि डिवाइड कर लेते हैं कहीं में, जैसे स्ट्रेटोस्फेयर होता है और ट्रोपोस्फेयर होता है, मेसोस्फेयर होता है, थर्मोस्फेयर होता है। उसी में जो कि आपको मिलेगा क्या बोलते हैं कि ओजोन लेयर भी मिलेगी। तो ये सारी चीज़ें हम उसमें डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पे लेक्चर होगा उसमें देखेंगे टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। जैसे टेम्परेचर क्या है, जैसे मान लीजिए कि ये राउंड टाइप में हल्का सा जो कि अर्थ होती है बीच में होता है। जैसे हम नॉर्थ जीरो डिग्री से नॉर्थ साउथ की तरह अगर मूव करते हैं तो टेम्परेचर में जो कि घटाव या फिर डिक्रीज देखने को मिलता है। और जब टेम्परेचर टेम्परेचर कम होते जाता है तो क्या होता है कि प्रेशर का भी जो कि डिफ्रेंशिएट बढ़ता है और उसमें कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं या फिर डायरेक्ट रिलेशन है रेनफॉल का, प्रेसिपिटेशन कम होता है। जब प्रेसिपिटेशन कम होगा तो वेजिटेशन जैसी चीज़ें होती, बायोम जैसी चीज़ें होती हैं, वो आपको कम डाइवर्सिफाइड देखने को मिलती हैं। ये चीज़ें रही। नेक्स्ट हमारा अगर छः जो छठा पॉइंट है, सिक्स पांचवा चैप्टर होगा हमारा, उसमें हम डिस्कस करेंगे pressure system and the wind. Pressure system हमने वही कहा कि टेम्परेचर, फिर उसके बाद जो है कि प्रेशर, दोनों एक दूसरे के इनवर्स रिलेशन थे। जैसे टेम्परेचर अगर इंक्रीज हो रहा है तो प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होगा। टेम्परेचर अगर इंक्रीज डिक्रीज हो रहा है तो प्रेशर जो है कि आपका इंक्रीज होगा। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे जियोग्राफी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। जिस तरह इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक्स में ये इंपॉर्टेंट होता है कि हम ये डिस्क जान लें कि डिमांड एंड सप्लाई का क्या होता है, उसी तरह मेरा मानना जियोग्राफी में जो CLIMATOLOGY होती है उसमें आपको प्रेशर और टेम्परेचर के बारे में खूब अच्छे से पता होना चाहिए। टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो प्रेशर किस तरह का रिलेशन होगा। आते हैं जो हमारा छठा टॉपिक है उसमें देखें हाइड्रोसाइकिल। जैसे हाइड्रोसाइकिल इन द सेंस की जैसे मान लिया वाटर होता है, वाटर को हम तीन स्टेज में रख सकते हैं। जैसे लिक्विड होती है, जब हम वाटर की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में लिक्विड ही आता है। नेक्स्ट आता है हमारा जैसे कहते हैं उसको हम कहते हैं, जैसे आपको बोल दो कि आइस या फिर ये सॉलिड सॉलिड फॉर्म में होता है, आइस होती है, इसको वाटर बोल दो आप, लिक्विड या फिर आइस हो जाती है सॉलिड में। उसके बाद ये गैस के फॉर्म में भी होता है, स्टीम जिसको बोलते हैं स्टीम, और वो जो कि गैस के फॉर्म में होता है। ये तीन फॉर्म होते हैं वाटर के। तो देखिए जब ओशियन वाटर वगैरह होती है तो वो लिक्विड होती है, फिर उसके बाद आप माउंटेन हाई लेटीट्यूड पे चले जाओ तो वहाँ पे आपको जो कि आइस मतलब सॉलिड वेस्ट में मिलेगा। एटमॉस्फेयर मतलब जो टेम्परेचर टेम्परेचर जब इंक्रीज करिए, जैसे आप केटली में अपने पानी वाटर को बॉयल करिए तो उसमें क्या होता है कि एक समय के बाद ऐसा आएगा उबलते उबलते सारे वाष्प बन जाएगा, मतलब गैस फॉर्म में चेंज हो जाएगा और उसके बाद आपके केटली में कुछ भी नहीं बचेगा। तो ये चीज़ें होती हैं कि हम वाटर के कितने फॉर्म में, तो वो उनका एक साइकिल बना होता है। जैसे ये लैंड हो गई, फिर उसके बाद ये आपका जो है कि एटमॉस्फेयर हो गया, फिर उसके बाद आपका ऊपर जो कि इस स्पेस बन गया। तो इसमें क्या लिक्विड टेम्परेचर पड़ा, ये लिक्विड है, लिक्विड जो कि गैस बन जाएगी, गैस है फिर ऊपर जाए कंडेंस होगी, फिर उसको बाद जो है कि वो लिक्विड फॉर्म में जो कि फिर प्रेसिपिटेट होगा, गैस बनेगा लिक्विड फॉर्म में वापस वापस आएगा। कभी कभी ऐसा भी देखते होंगे कि स्नो फॉल होता है, मतलब जो कि वाटर होता है वो जो कि काफ़ी सॉलिड सॉलिड में हो जाता है, तो उसको हम स्नोफॉल बोलते हैं। तो वो इसी वजह से होता है, बहुत तेज़ी से ऊपर चला जाता है, टेम्परेचर जो कि डिक्रीज होता है, और जो है कि वो जो कि फ्रीजिंग, जो फ्रीजिंग पॉइंट होती है लेस देन वन सेंटीग्रेड के ऊपर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच जाता है, और ये जो कि सॉलिड में हो जाता है, और वो ऊपर की जो एयर होती है उसको होल्ड नहीं कर पाती, और वो जो है कि ऐसे बूंद बूंद करके, मतलब पत्थर की, वो जब देसी भाषा में बोलिए तो उसको कहते हैं कि बर्फ़ की बारिश हो रही है। तो ये चीज़ें रहीं। और उसके बाद हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे एक जो कि थंडर स्टॉर्म। जैसे मान लीजिए कि ये क्या होता है कि आप कभी सुनते होंगे कि बिजली तड़कती है इस तरह से, फिर उसका साउंड आता है, ठीक है, वो वैसा क्यों होता है, इतना क्यों होता है? उसको इसलिए होता है जो प्रेशर ग्रेडियंट होती है ना वो बहुत ज़्यादा होती है। तो उसमें क्या, जैसे आप ज़मीन पर आंधी बहुत तेज़ चलती है तो कहीं पेड़ में टकराती है तो उसको क्या आवाज़ सन सन की आती है। तो उसी तरह थंडर स्टॉर्म भी होता है, वाटर पार्टिकल्स होते हैं जो कि वहाँ के एटमॉस्फेयर से टकराते हैं, बादल एक दूसरे से टकराते हैं, तो उस समय से आवाज़ निकल करके आती है। तो ये हमारा सेवन टॉपिक रहा जो कि हम डिस्कस करेंगे, और नेक्स्ट वीडियो में हम ऐसे ही और भी छोटे-छोटे वीडियो बनाएंगे। सो अब के लिए इतना ही, और thank you, thank you very much discussion.